नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका cricket With Narayan के साथ। तो गाइज हम हमेशा की तरह लेकर आए cricket के तीन बड़े न्यूज, तो वीडियो को बिल्कुल भी स्किप मत करना। नंबर वन गाइज, Kapil Dev ने Rishabh Pant को लेकर एक बड़ा स्टेटमेंट दिया। कपिल देव ने कहा कि हम सब Rishabh Pant से काफी ज्यादा प्यार करते हैं और मैं चाहता हूं कि वो जल्द से जल्द रिकवर हो जाए और फिर मैं उसके पास जाके जोर से स्लैप करूं और उसको बताऊं कि अपना ध्यान रखा कर, क्योंकि उसके इंजर हो जाने के वजह से सारी टीम को प्रॉब्लम हो रही है। उसके वजह से इंडिया टीम का बैलेंस बिगड़ गया है। एज ए इंडियन हम सब उसे चाहते हैं, लेकिन मैं उस पर काफी ज्यादा गुस्सा हूँ और मुझे ये पता नहीं चलता कि आजकल के यंगस्टर ऐसा गलती क्यों करते हैं। उनको स्लैप मार के बताना चाहिए कि आप गलत कर रहे हो। कपिल देव ने आगे कहा कि मैं होप करता हूँ कि Rishabh Pant जल्द से जल्द ठीक हो जाए और जल्दी से टीम में आ जाए, क्योंकि Rishabh Pant एक काफी इंपॉर्टेंट प्लेयर है इंडिया के लिए और वो ऐसा प्लेयर है जो खुद के दम पर कभी भी मैच पलट सकता है। और हम Rishabh Pant को काफी ज्यादा मिस करने वाले हैं बॉर्डर गावस्कर ट्रॉफी में, क्योंकि टेस्ट में Rishabh Pant और भी ज्यादा डेंजरस बैट्समैन बन जाता है और उसने टेस्ट में इंडिया को काफी ज्यादा मैचेस जिताए हैं अपने दम पर। Number two guys, Sunil Gavaskar ने ऑस्ट्रेलिया टीम को लेकर एक बड़ा स्टेटमेंट दिया। सुनील गावस्कर ने कहा कि ऑस्ट्रेलिया ने माइंड गेम शुरू कर दिए है पिचेस के ऊपर बोल के सीरीज शुरू होने से पहले, लेकिन अगर आप देखें तो ऑस्ट्रेलिया में जब टेस्ट मैच होता है तब वो दो दिन में खत्म होता है और जिस कंट्री में इतने जल्दी टेस्ट मैच खत्म होता है उन्होंने एटलीस्ट इंडिया के पिचेस के ऊपर बोलना नहीं चाहिए। ऑस्ट्रेलिया के पास कोई राइट नहीं है इंडिया के पिचेस के ऊपर बोलने का। अगर आप देखोगे तो ब्रिस्बेन का मैच दो दिन में खत्म हुआ था साउथ अफ्रीका के अगेंस्ट और उस मैच में ऑस्ट्रेलिया ने पिच काफी खराब बनाई थी। बॉल ये लगातार अनइवन बाउंस हो रहा था, जिसकी वजह से प्लेयर के लिए काफी खतरा था, प्लेयर्स को इंजुरी भी हो सकती थी। और इंडिया ये टर्निंग ट्रैक बनाती है जहां आपको खेलने के लिए स्किल चाहिए होते हैं और ऐसे पिचेस में लाइफ का कोई खतरा भी नहीं होता है। ऐसे पिचेस पर प्लेयर को बिल्कुल भी इंजुरी नहीं होती है। और अगर आप ऑस्ट्रेलिया के पिचेस की बात करें तो वहां अच्छे बैट्समैन भी डरते हैं खेलने को, लेकिन तब उनकी मीडिया कहती है कि बैट्समैन के पास थोड़ी स्किल चाहिए खेलने को, वरना cricket देखने में मजा नहीं आएगा। तो मेरा ये कहना है कि अगर इंडिया में डे वन से बॉल स्पिन होता है तो हम भी यही कहेंगे कि बैट्समैन के पास स्किल नहीं है, इसलिए टीम जल्दी आउट हो जाती है। और अगर आप देखो तो स्पिन को आप क्रीज का यूज करके अच्छे से खेल सकते हो। अगर आप देखो तो सब कॉन्टिनेंट प्लेयर के सबसे ज्यादा रन और सेंचुरीज है, क्योंकि वो जानते हैं स्पिन को कैसा खेलना होता है, लेकिन सब कॉन्टिनेंट के बाहर प्लेयर्स के इतने ज्यादा रन नहीं बनते हैं क्योंकि पिच अच्छी नहीं होती है। Number three guys, Sourav Ganguly ने राहुल द्रविड़ के कोचिंग को लेकर एक बड़ा स्टेटमेंट दिया। सौरव गांगुली ने कहा कि राहुल द्रविड़ ने अभी तक एज अ कोच सभी अच्छा किया है टी ट्वेंटी वर्ल्ड कप को छोड़ के। और अगर आप टी ट्वेंटी वर्ल्ड कप देखें तो वहां भी इंडिया सेमीफाइनल तक पहुंची थी, बस एक स्टेप पीछे थी फाइनल में जाने से। इसलिए मेरा मानना है कि राहुल द्रविड़ ने अच्छा किया है, उसे हमें थोड़ा टाइम देना होगा और ये काफी शॉर्ट टाइम होता है कोच के लिए। और अगर आप Shubman Gill को देखें तो वो एक अच्छा बैट्समैन बना है, उसकी स्किल काफी ज्यादा डेवलप हुई है और Suryakumar Yadav ने भी अच्छा किया है शॉर्टर फॉर्मेट में, इसलिए अगर आप उसे टाइम दोगे तो वो और भी अच्छा करेगा इंडिया के लिए। चलिए गाइस, आज के लिए बस इतना ही। वीडियो अगर अच्छी लगी हो तो लाइक, शेयर और सब्सक्राइब जरूर करें।